नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का अच्छी टिप्स यूटूब चैनल में आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा घर की नाली किस दिशा में होनी चाहिए? दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्थ हो सके तो चलिए शुरू करते हैं घर की नाली इशान उत्तर पूर्व या वायव्य तथा उत्तर पश्चन कोण की तरफ होनी चाहिए? मतलब नाली से इस इस दिशा की तरफ जल का बहाव होना चाहिए? नाली को ढखकर रखना शुब माना जाता है वास्तु शास्त्र के अनुसार मकान की पूर्व दिशा में जल का बहाव शुब माना जाता है अगर उत्तर दिशा में जल निकास है तो धन लाब होता है दक्षन दिशा में बहाव अशुब है इससे परिवार में कुछ ना कुछ बीमारी की समस्या रहती है तथा पश्चन दिशा में नाली से पानी का बहाव धन हानी कर सकता है तो इस दिशा में नाली नहीं होनी चाहिए चट का पानी किस दिशा में गिरना चाहिए? अगर देखा जाएं तो शहर में आपको अधिकतर मकान सपाट चट वाले देखने मिलेगे इन चट पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि मकान के चट का धलान किस दिशा में होना चाहिए? कुंदली का बारहवा भाव मकान की छट माना जाता है अगर घर की छट सही रखेगे तो कुंदली का बारहवा भाव भी अच्छा रहेगा छट मुख्य तिन प्रकार की होती है सपाट छट, धालू छट और गोल छट यह तीनों प्रकार की छट वास्तु के अनुसार बने तो अच्छा माना जाता है छट का धलान हमेशा दक्षिन-पश्चिन और उत्तर-पूर्व की तरफ होना चाहिए इसे शुभ माना जाता है घर के छट का धलान इस दिशा के विपरीत नहीं होना चाहिए इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद दोस्तों कृपया वीडियो को छोटा सा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले